परभात मंदोर गार्डन में आप सबी का श्वागत है किसी जमाने में मंदोर मारवाड की कैपिटल थी राव जोधा ने मंदोर को ए सुरक्षित मान कर सुरक्षिया के लिहाद से चीडिया कूट परवत पर मेहरानगड का निर्मान कर जोधपूर को बशाया जोधपूर 12 किल अर्शम था इस नगर का नाम रावन की रानी मंदोदरी के नाम पर पड़ा लंका पति की साथ मंदोदरी का विवाय हुआ था मंदोर के इन सचत्रियों को खाली गुमबत के नाम से भी जाना जाता है मंदोर एक त्रहसे मारवाड शास्कों की कबर गाय है मॉनिंग दोस्तों आज शुबह की इस प्रभात वेला में मैं आपको दर्शन करवाता हूँ इस मंदोर गार्डन के जहां अभी अभी हम शुबह को पहुंचे हैं आप देख पाएंगे इस भव्य मंदोर गार्डन को जो छत्रियों का गार्डन भी कहा जाता है इस गार्डन म इस दिवारों से घिरा हुआ है आप देख पाएंगे कि मैं दिखाऊंगा कि किस तरह से यहां पर कितने सारे लंगूर यहां किले की दिवारों पर शुरक्षा गार्ड्स की तरह से तैनात रहते हैं और वह हम सब का इंतजार करते हैं कि कोई आएगा हमें कुछ खिलाएगा तरह तरह के पेड़ों से सजा धजा यह मंदोर गार्डन मैं कहता हूँ कि इससे बहतर और खूब सूर्ति की जगह कोई हो नहीं सकती है इतनी यह मंदोर गार्डन हम और आपने नहीं बनाया है हमारे 600 साल पहले हमारे पूरजों का बनाया हुआ यह मंदोर गार्डन है और पूंप पीछ बहुत सारे विवव इसके बहुत सारे विव पॉइंट देख पा में अपको हुआइड ख़र कि कुछ सुके में कि यहां हों गयल के डिवार के साथ दिखाई दे रहे होंगे यह अती सुंदर 18 भी पॉइट जहां पर हमारी एक जील है काफी अच्छी जील है और यहां से पूरे जोदपूर का एक मनोरम द्रश से देखा जा सकता है तो इस तरह से यह मंदोर गार्डन अती सुन्दर इस गार्डन में फिलम कॉंग्फु योगा के सुटिंग जैकी चैन ने मंदोर की छत्रियों के साथ की है सन्नी लिय जो हम मंदोर में पहुंच चुके हैं यह मंदोर संग्राले है और जैसे हम पहुंचे हैं अभी लग लग आठी बजेव गया है लेकिन यह दस वज़े इसका खुलने का टाइम है अनफॉर्सनेटली हम आज उसको नहीं देख आएंगे क्योंकि आज इस संग्राले के छुट अधा दूर की तरफ जाते वे हमें गुफा दिखाई दी मैंने सोचा क्यों ना हमें यहां ट्रैकिंग करने चाहिए और गुफा का मुएना करना चाहिए एक्दम खड़ी गुफा थी लेकिन जैसे तैसे हम इसमें गुशे लगता है इतनी उची चठाए चठने के बाद हम अपि मंजिल तक पहुंचने में कामियाब होने वाले हैं यह मंदोर गार्डन का किला चारह तरफ दिवारों से महलनुमा इमारतों से धाका हुआ है कहीं तालाब है कहीं गार्डन है कहीं पेड़ पौधे है यह देखें इत पूरा डेम काहीं पी है इच्छे तक फ्रला हुआ है आधार पर बने किले पर पहुंचकर हमें आनंद की अशिम अनुभूती हो रही है को काफी हुचाई चड़ने के बाद हम चामुंडा माता मंदीर मंदोर के इन हवाई किलों में पहुंच चुके हैं और जैसा कि आप जानते होंगे भारती पुरातत्य सर्वेक्षण मंदीर है और इसको पूर्ण संद्रक्ष्या परदान है आप यहां से आप पूरा देख पाएंगे चारुत तरग पहाडियों का यह विहंगम द्रस्य और यह हमारी व्यूपॉइंट्स जहां पर धेशारी लंगोरों के द्रस्य से भी देखने को मिलेंगे यह पूरा का फूरा मंदोर गार्डन उस ताइम अंकंस्ट्रेक्टिड रहे चुका था और इसका कंस्ट दुर्ग के अंदर विश्णू तथा जैन मंदिरों की खंडर हैं मंदोर गार्डन के पास मंदा गोत्र के जाटों का दुर्ग था और मारवाड के बड़े भूभाग पर मंदा जाटों का गण राज्य था रावन के सशूर राजा मंद से ही मंदा गोत्र का विकाश वा रा राजा मंद की पूत्री मंदोदरी रावण की चरित्रवान पत्नी थी हाई अब हम बड़े खत्रे में आ गए हैं ब्रह्मा मंदिर में परवेश करेंगे जहां इस पुराने और शेश मंदिर की जैड़ स्क्योटी लंगूरों के हाथ में भगवान ने दी थी और वही लंगूर यहां पर आपको शाथ आज दिखाए देंगे दोस्तों यह ब्रह्मा मंदिर है जो अनकंस्ट्रेक्टिव पॉर्शन में छूट गया था और ब्रह्मा भवान ने इसकी जैड़ स्क्योटी लंगूरों के हाथ हो में दे दी थी तो इस जैड़ स्क्योटी का पूरा कार्य भार हमारे लंगूरों ने शंभाला हुआ है आप असली में मैं आपको उस व्राठ्थान से वातित करवाऊंगा जहां पर सच्मुश कहीं लंगूर जैड़ स्क्योटी करते ही दिखाई देते हैं वह इन लंगूरों के बीचो मैं स्वयम को काफिस प्रक्षित महसूस कर रहा हूं कि इतनी लंगूर सेना हमारी इतनी वफादार है हमारी भारते सेना की तरह यह सबी शैनिक भी कभी भगवान राम ने यूज किये थे और इसलिए मुझे आज आयुध्या की और रावन की चढ़ाई की याद आ रही है लंका आ अगराऊ कि याद आ रही है मैं परवेश्ट कर रहे हैं उन मंदिर कर रहे हैं जो मंदिर है ऐसा यह मंदिर है जिसकी construction आपको देखने से ऐसे लगेगी कि शायद ही ये कोई जादू होगा या कोई पर्यों का वास होगा सब कुछ मंगल में है वाँ इस मंगल में ड्रेश्य में मैं और इसमें जूमा गाउंगा सब कहते हैं हम जुमेंगे हम काईंगे ऐसे मंगल में अच्छा और कोई होगा नहीं मिले का इसको भी हम चूकना नहीं जाते हैं मंडोर की ये शाही छत्रियां यानि शाही सम्शान घाट मरने की बाद यादगारी को अजर अमर करने की एक सास की एक कौशिस थैंक यू फूर वाचिंग दिस ग्रेट मोनुमेंट आप शबी को हमारा बहुत बहुत शाधुवाद जय हिंद जय परण झाल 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 झाल